नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ ज्योति सिन्हा। इस वक्त सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफी ज्यादा चर्चा में है। वीडियो begusarai का है, जहां पर उत्पाद विभाग के दरोगा एक महिला की मांग में जबरदस्ती सिंदूर भरते नजर आ रहे हैं।
आप लोग हटिए तो जाइए तो ना बाबा आप लोग हटाइए।
अरे ये घर के लोग हैं, घर के लोग हैं, करिए करिए, कोई दिक्कत नहीं, हम हैं ना, आप करिए।
ना हम हटे। इन लोग हटाइए।
अच्छा ठीक ठीक ठीक।
और और।
महिला दरोगा को रोकने की कोशिश कर रही है, लेकिन फिर भी दरोगा जी महिला की मांग में सिंदूर भर रहे हैं। क्या है पूरा मामला, चलिए आपको डिटेल से बताते हैं। दरअसल दरोगा और महिला छोटी देवी के बीच प्रेम प्रसंग है। हुआ यूं कि दरोगा सुमन कुमार 2020 में begusarai जिले के भगवानपुर थाने में कार्यरत थे, जिस दौरान गश्ती के क्रम में वो छोटी देवी से मिले। दोनों में प्रेम हुआ और फिर दोनों साथ साथ रहने लगे। दरोगा सुमन कुमार का तबादला जिले के समहो थाना में हो गया। तबादले के बाद सुमन कुमार छोटी देवी के साथ सूर्यगड्ढा रहने लगे। छोटी देवी ने बताया कि उन दोनों ने 2020 में ही अशोक धाम में शादी कर ली थी। फिलहाल दोनों सुभाष चौक के पास एक मकान में रहते हैं। वहीं इसी दौरान महिला के कुछ रिश्तेदार मिलने पहुंचे, जहां उन्होंने महिला से पूछताछ शुरू कर दी, जिसके बाद दरोगा ने महिला की मांग में सिंदूर डालकर ये बताया कि वो महिला के साथ उनकी मर्जी से रह रहे हैं और दोनों ही अपनी अपनी मर्जी से शादी भी कर चुके हैं। छोटी देवी ने बताया कि दरोगा पर उनके परिवार वाले गलत आरोप लगा रहे हैं। दरोगा से उन्होंने अपनी मर्जी से प्रेम किया है और शादी भी किया है। उनका पति बेरोजगार था और खर्चा पानी भी नहीं देता था। यही वजह था कि उन्होंने पंचायतनामा कराकर अपने पति को छोड़ दिया। छोटी देवी के पहले से दो बच्चे हैं, वहीं दरोगा के भी पहले से चार बच्चे हैं, लेकिन फिलहाल दोनों एक साथ हंसी खुशी शादीशुदा जिंदगी व्यतीत कर रहे हैं और साथ साथ रह रहे हैं। वहीं महिला के परिवार वालों ने जानबूझकर ये वीडियो बनाया और इसे सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया ताकि दरोगा जी को फंसाया जा सके। लेकिन महिला का यह साफ कहना है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, वो अपनी मर्जी से रह रही है। इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको हमारी खबरें पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ऐसे ही खबरों के लिए बने रहिए deswanews के साथ।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।